हार्दिक स्वागत है आप सभी का मेरा यूट्यूब चैनल जीरो में। आज ICSE class 10 के math का स्ट्रेटजी पे डिस्कशन करेंगे हम लोग। जैसे कि पता है एग्जाम का डेट आ चुका है, ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी से है और आपको स्क्रीन पे नज़र आ जाएगा डेट शीट हर एक एग्जाम का, किस किस दिन कौन सा एग्जाम है। जैसे कि मुझे पता चला कि, अ, फिफ्टीन मार्च को math का एग्जाम है, ठीक है ना। तो अगर हम लोग टाइम का बात करें, टाइम का बात करें, टाइम कितना दिन बचा है? दो दिन, दो महीना, ठीक है ना। इधर अगर फिफ्टीन डेज बात कर लो, अ, जनवरी में थर्टी, अ, फर्स्ट का मंथ होता है ना, तो, तो उधर, अ, थर्टी वन डे और फिर फेब में फिफ्टीन डेज, ठीक है। तो कुल मिला के टू मंथ है हाथ में। मैं जो ऑफलाइन स्टूडेंट है ना, वो उसमें से किसी ने पूछा कि सर सेवेंटी प्लस आ जाएगा मार्क्स, बिल्कुल आ सकता है ये दो मंथ के पढ़ाई करके। आ, फिर किसी और बच्चे ने पूछा कि एटी प्लस, बिल्कुल आ सकता है। फिर किसी ने पूछा नाइन्टी प्लस, बिल्कुल आ सकता है, क्योंकि math का एक, अ, फॉर्मूला है ना, क्या, efficiency inversely proportional time, inversely जितना ज़्यादा रहेगा टाइम कम लगेगा, है ना। तो चलो थोड़ा सा अगर हम लोग, अ, बात करें कि कैसे पढ़ना है। देखो सबसे पहला काम होता है, सबसे पहला काम होता है, चलो, अ, साल भर क्या किया वो भूल जाओ, अभी दो महीना हाथ में टाइम है, उस पर फोकस करते हैं, ठीक है। याद रखना अभी बीच में ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर आने वाला है, थर्टी फर्स्ट जनवरी आने, थर्टी फर्स्ट दिसंबर आने वाला है, फर्स्ट जनवरी आने वाला है, ट्वेंटी सिक्स जनवरी आने वाला है, जिसमें सभी इंजॉय करेंगे, मत करना, ठीक है। एकदम फोकस, दो महीना हाथ में तो दो महीना, बीच में कुछ नहीं करना है, ठीक है ना। चलो अब जैसा बात करते हैं कैसे पढ़ना है। पहला काम है, अभी इसी वक्त मेरा, अ, सिलेबस दिया हुआ है, यूट्यूब पे अवेलेबल है, सिलेबस को देखना है, बहुत ध्यान से देखना सिलेबस को, सिलेबस बहुत इंपॉर्टेंट है, या मैं डिस्क्रिप-, अ, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, वहाँ से आप लोग देख लीजिएगा, सिलेबस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मार्क्स का बात करें तो math में कितने मार्क्स होता है, मतलब हर एक पेपर कितने मार्क्स का होता है, हंड्रेड मार्क्स का होता है ना, हंड्रेड मार्क्स का होता है। ये दो पार्ट में डिवाइड होता है ना, एक होता है एटी मार्क्स और एक होता है ट्वेंटी मार्क्स। ये तो प्रोजेक्ट मार्क्स है, और उम्मीद है इसमें, इसमें एटीन, सिक्सटीन टू एटीन मार्क्स तो आ ही गया होगा, वो हर किसी को आ जाता है, है ना। ट्वेंटी मार्क्स जो था, एटी का इसको डिवाइड करते हैं, ये अब फिर से ये फर्दर दो पार्ट में डिवाइड हो गया, ठीक है। एटी मार्क्स दो पार्ट में डिवाइड हो गया, सेक्शन ए और सेक्शन बी, ठीक है। सेक्शन ए भी फोर्टी मार्क्स का, सेक्शन बी भी फोर्टी मार्क्स का। सेक्शन ए में तीन क्वेश्चन होंगे, एक दो तीन, और ये मैंडेटरी पोर्शन है। क्वेश्चन वन में पंद्रह क्वेश्चन होंगे, हर एक क्वेश्चन पंद्रह मार्क्स का होगा, फिफ्टीन मार्क्स का होगा, ठीक है। हर एक क्वेश्चन फिफ्टीन मार्क्स का होगा, तो फिफ्टीन इसमें है, ठीक है। जो सेकेंड क्वेश्चन है उसमें तीन क्वेश्चन होंगे और ये हो गया ट्वेल्व मार्क्स का, और थर्ड क्वेश्चन हो गया थर्टीन मार्क्स का, तो ये तुम्हारा हो गया फोर्टीन मार्क्स, ठीक है। सेक्शन बी ये भी फोर्टी मार्क्स का है, इसमें छः क्वेश्चन हो जाते हैं, ठीक है, छः क्वेश्चन होते हैं, ठीक है।
छः क्वेश्चन, जिसमें से कोई चार एनी फोर क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, एनी फोर, एनी फोर, और हर क्वेश्चन टेन मार्क्स का होता है, तो चार क्वेश्चन कितने हो गए, चालीस मार्क्स का। सेक्शन ए में अगर हम लोग बात करें, सेक्शन ए में टोटल क्वेश्चन बात करें, टोटल क्वेश्चन जो तुम्हें अटेम्प्ट करना है, टोटल क्वेश्चन वो हो गया ट्वेंटी वन क्वेश्चन, और इसमें टोटल क्वेश्चन जो हो गए वो हो गया कितना, टोटल क्वेश्चन हो गया इसमें वो हो गया ट्वेल्व, ठीक है। Twelve question forty marks, twenty one question forty marks, ठीक है। देखो टाइम का अगर हम लोग बात करें तो ऐसे तो तुम्हें ढाई आवर देता है, दो घंटा तीस मिनट, और फिफ्टीन मिनट टाइम तुम्हें एक्स्ट्रा देगा वो क्वेश्चन को पढ़ने के लिए, समझने के लिए। तो जब पेपर मिल जाए ना तो बस क्वेश्चन नहीं बनाना है, पहले डिटेल में पढ़ना है कि क्या बोल रहा है, यही बोल रहा है जो मैंने बताया यही बोल रहा है। इसमें से अब हमें स्ट्रेटजी बनाना है कि कैसे समय रहते अच्छा से अच्छा क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया जा सके। अब जैसे देखो सिक्सटी डेज को कैसे डिवाइड करेंगे इन सब चैप्टर में, ठीक है। यहाँ पे जो चैप्टर हमने लिखा कॉमर्शियल मैथमेटिक्स पहले लिखा, अलजेब्रा, फिर प्रोबेबिलिटी, ये ना मैंने ऐसे लिखा इजी वाला पोर्शन चैप्टर एक तरफ, ये चैप्टर पे ज़्यादा समय नहीं देना। जैसे कि अगर हम लोग टू मंथ का बात करें उसमें सिक्सटी डेज है और टोटल पोर्शन कितने हैं, सेवन है, तो इस सेवन पोर्शन को हमें सिक्सटी डेज में डिवाइड करना होगा। तो देखो जैसे क्या कॉमर्शियल मैथमेटिक्स, ये दो चैप्टर है, देखो क्या क्या पढ़ना है, जैसे कि मैंने शुरू में बताया वो मेरा सिलेबस वाला वीडियो देख लेना। इसमें ऐसे तो तीन चैप्टर मैंने लिखा जिसमें शेयर एंड डिविडेंड है, लेकिन ऐसा है कि वो शायद नहीं आने वाला है, वो नहीं आने वाला। दो चैप्टर है, बहुत ही आसान है, वो मेरे ख्याल से तुम चार पाँच दिन के भीतर ही कंप्लीट कर लोगे। कैसे कंप्लीट करना है, पहले मेरा वीडियो देखना है, जो भी चैप्टर पढ़ना है वो उसका मेरा वीडियो देखना है, वीडियो देखने के बाद लास्ट टेन ईयर्स का क्वेश्चन कंप्लीट करना है, सॉल्व। एक अच्छी बात यह है ICSE वाले लोग के लिए कि उसका सोल्यूशन अवेलेबल होता है, जो तुम बुक खरीदोगे उसमें सोल्यूशन मिलेगा, तो ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है, सोल्यूशन में से हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें मेरे ख्याल से चार पाँच दिन मैक्सिमम है। अलजेब्रा, ये, ये जो सेवन चैप्टर पोर्शन है ना, इसमें सबसे ज़्यादा मार्क्स आने वाला पोर्शन यही है अलजेब्रा, ठीक है। इसमें टेन डेज दे देना अपने हिसाब से, ठीक है। उसके प्रोबेबिलिटी है एक या दो दिन, बस इनफ, प्रोबेबिलिटी एक या दो दिन। इसमें चार पाँच दिन था, इसमें टेन डेज था, इसमें एक या दो, दो दिन मैक्सिमम इनफ है, प्रोबेबिलिटी खत्म हो जाएगा। तीन दिन इसमें दे दो स्टैटिस्टिक्स में। ये, ये, ये देखो, अब फिर मैंने यहाँ पे लिखा स्टैटिस्टिक्स, ये सब बहुत ही आसान पोर्शन है अगर बात किया जाए तो। हाँ, अलजेब्रा में जैसे कि बोल सकते हो बहुतों को प्रॉब्लम होता है ए पी जी पी से, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन ये अच्छा पोर्शन है, इसमें से सभी करना है। देखो जो भी चैप्टर पढ़ोगे कंप्लीट पढ़ना पड़ेगा, जो भी पोर्शन, पता है क्यों? अभी जैसे कि मैंने मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन किया था ना, क्वेश्चन किया बताया था ना, जैसे कि मान लो कोई क्वेश्चन में तीन क्वेश्चन आ रहा है, तो एक क्वेश्चन अगर अलजेब्रा से है तो दूसरा प्रोबेबिलिटी से भी हो सकता है, तीसरा क्वेश्चन कॉमर्शियल मैथमेटिक्स से भी हो सकता है, समझ रहे हो? इसीलिए तुम अगर सोचोगे हाँ ये चैप्टर नहीं पढ़ते हैं, ये चैप्टर पढ़ते हैं, ऐसा करके जाओगे तो फंस सकते हो।
ठीक है ना, क्योंकि हर क्वेश्चन में अगर तीन क्वेश्चन है तो तीन क्वेश्चन तीन अलग अलग पोर्शन से है। फिर समझ रहे मैं क्या बोल रहा हूँ, एक क्वेश्चन अगर ट्रिग्नोमेट्री से, दूसरा जियोमेट्री से होगा, तीसरा कॉमर्शियल मैथमेटिक्स से होगा, ठीक है ना। अच्छा, हमने कहाँ बात किया था, स्टैटिस्टिक्स तक आ गए। ट्रिग्नोमेट्री अच्छा पोर्शन है, अच्छा मार्क्स आता है, थोड़ा सा मॉडरेट हो जाता है, थोड़ा सा मॉडरेट, इजी टू मॉडरेट बोल सकते हो। और इसमें तुम फिर भी six to seven days maximum है, उतना भी दिन सिक्स टू सेवन डे में हो जाएगा ये ट्रिग्नोमेट्री। मेंसुरेशन, अच्छा ट्रिग्नोमेट्री में दो चैप्टर है, एक है ट्रिग्नोमेट्री, एक है एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, जिसको हम हाइट एंड डिस्टेंस बोलते हैं, ठीक है ना। मेंसुरेशन का बात करेंगे तो तीन चैप्टर है, एक है स्फीयर, एक है कोन और एक है सिलेंडर, और एक पोर्शन जो हो गया वो एक और चैप्टर जो हो गया वो हो गया इन तीनों का एप्लीकेशन, चार चैप्टर हो गया। तो इस पर थोड़ा सा और ज़्यादा समय देना, अपने हिसाब से दे देना, सिक्स डेज या सेवन डेज। बच गया ज्योमेट्री, बहुत प्रॉब्लम करता है। मेरे स्टूडेंट जो हैं वो लोग बताते हैं कि ये जल्दी समझ में नहीं आता है, इसको ना टेन टू फिफ्टीन डेज ये देना पड़ेगा या ट्वेल्व डेज देना पड़ेगा, अपने हिसाब से डिवाइड करना पड़ेगा। अगर इधर कम समय दोगे, जैसे कि मैंने शुरू में बताया था ना एफिशिएंसी वाला फॉर्मूला मैंने बताया था ना, इधर समय कम दोगे ज्योमेट्री में ज़्यादा दोगे, ठीक है। ये अच्छा खासा पोर्शन है और ये इजी टू मॉडरेट नहीं है, प्योर मॉडरेट पोर्शन है ये। हाँ, इसमें से एक चैप्टर है कंस्ट्रक्शन, जिसे क्वेश्चन आता ही आता है, फोर नंबर का है या थ्री नंबर का है, जैसा क्वेश्चन होगा उस हिसाब से आएगा। तो बोल सकते हो कि इसमें से एक क्वेश्चन जो है तीन चैप्टर होता है, इसमें भी तीन चार चैप्टर है, तो उसमें से एक जो पोर्शन है कंस्ट्रक्शन का वो एक ईजी पोर्शन है और उसको तुम अच्छा से कर ले जाओगे। लेकिन बचा हुआ जैसे लोकी हो गया, सर्कल हो गया, सिमिलरिटी हो गया, थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करता है, तो इसको अपने हिसाब से टाइम देना। इधर कम समय लगाओगे तो इसमें ज़्यादा समय दे पाओगे, इसमें नाइन्टी प्लस तो आ ही जाएगा, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।